गांव का एक छोटा सा बच्चा राज अपने गांव की आदतों और संस्कृति को बचाए रखने का संकल्प करता था। उसने अपने दोस्तों को मिलकर एक पुस्तकालय बनाने का निर्णय किया। राज ने गांव वालों से पुरानी पुस्तकें मांगी और एक छोटे से कमरे को सुंदर पुस्तकालय में बदला। उसकी मेहनत और उम्मीद ने गांव में पढ़ाई को बढ़ावा दिया। यह पुस्तकालय एक सकारात्मक बदलाव लाने में सफल रहा और लोगों को शिक्षा के महत्व का आदर्श साक्षरता करने लिए प्रेरित किया। राज की कहानी ने साबित किया कि छोटी सी कोशिश से भी बड़ा परिवर्तन किया जा सकता है और शिक्षा गांव को समृद्धि की ओर बढ़ने में सहायक हो सकती है।